गाजा में दोस्तों बिना एनेस्टीसिया के मरीजियों का ऑपरेशन किया जा रहा है दोस्तों इससे आप अंताजा लगा सकते हैं कि वहां के क्या हालात होंगे और क्या हालात हैं दोस्तों जिस तरीके से वहां पे बिना एनेस्टीसिया के आप्रेशन हो रहा है किस दर्द से वो लो गुजर रहे होंगे, मरीज किस दर्दनाग लम्हे से वो गुजर रहे होंगे, डॉक्टर किस तरीके से उस दर्द को महसूस कर रहे होंगे, दोस्तों हमारे लिए यह लोगों की इंसानियत की नहीं, कहीं से कैसे भी उने अल जज़िद्धा की रिपोर्ट है दोश्तों के हमास डाग तो रहा है, वो जो तो रहा है वो उसको नुश्ट कर दे रहा है, तो दोश्तों, वो कितना नुक्सान कर पाला है बट जब उधर से देखो नुकसान जिदर जिदर कभी हो, इनसान जिदर भी माले जाएं, बेकसूर माले जाते हैं, बेवजाही माले जाते हैं, ऐसा ना इस्राइल में होना चाहिए, ना गाजा में होना चाहिए, बट जो गाजा में तबाई हो रही है, दोस्तों, इनसान इस गाजा पर कुछ बड़ा हमला होने बादा बार हमला या फिर यह जो हमला होएं इस बात को लेंके आरब मुल्क भी काफी खफा है इसराइल से और बताया बी जाता है, और एक हिरान के इस साइलिक पूरी सीड़ी तरीके से इसराइल से जंग लड़ने को त्यार है तक्रीबन जितने भी मुलक हैं धर्वी थी ले ख़भा हुई पड़े हैं, और इस थीखेसे वह कारेभाहिई इस राहा है बार बार गाजा बर, बिल्कुल इंसानियत हो, बिल्कुल स्रम्सार पड़ा है, बिल्कुल समय से जुखा हुआ है, ऐसा नहीं होना चीक है तो, क्या ह पूरे अरब मुल्क में फलिस्टीन के समर्थन में रिटेलिया हो रही है और वहां जो लोग इस बात को जो एक अहला हुआ है वार को लेके अरब मुल्क है वो खफा हैं ये भी खबर आ रही है दोस्तों के बच्चे अपने अधिरियों पे नाम लिख रहे हैं ताके कोई आग सब्फार गोर सारह हैं सारे मुल्क अगर जो अगर अरब मुल्क है वो अगर एक साथ आगा नाराजगी में एक यह उद्र छिड़ जाए तो दोस्तों हो ना जाने दुम्या इस तरफ चली जाएगी जो बड़े ताकत वाले देश हैं दोस्तों वो समझता करवाने हैं नहीं तरक्ति माज रहे हैं उसका अंतास इंसान को ही नहीं है जो बड़ी टाकत वाले ज्यों नीक वाली शें जो टाकत वाले मुल्क वाले इस है तो वह मैं सही बता हूं वह संज़्वतागा नहीं करना चाहिए तो दोस्तो यह busy अपका Khim जनिये जड़ करें earnest